अपनी पसंदिदा फिल्मों को देखने के लिए सब्सक्राइब करें प्ले मूवीज बेल आइकन को दबाएं कुछ तुम कहो, कुछ हम कहे कुछ तुम कहो, कुछ हम कहे कुछ तुम कहें कुछ, कुछ तुम कहें कुछ तुम कहा कुछ झाल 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 यह सौ साल पुराना बांध है अंग्रेजों के जमाने का इसलिए अब तक चल रहा है लेकिन और नहीं चलेगा पिछली बारिश में भी मुश्किल से पानी का प्रेशर संभाल पाया था और इस साल भी अच्छी बारिश के आसार नजर आ रहे हैं इंजिनियर साहब का कहना है क अब तो बांध की रिपेरिंग होनी ही चाहिए और रिपेरिंग करने के लिए पहले बांध का पानी निकालना जरूरी है हम उत्तर की और छेट करके बांध का पानी निकाल सकते हैं उस तरफ हमारे खेट है वहां से पानी निकालने से हमारे फसले बरबाद हो सकती है अरे ब तो भी नुक्सान होगा मैं भरपाई कर दोंगा विकारी सावजक हमको क्या भीक देंगे हमको ये तो गाउं की बहले की बात करें रूदर प्रताप ये क्या गाउं गाउं लगा रखा है तुमने उस वक तहां थे ये गाउं वाले जब मेरे साथ जुल्म हुआ था जब हमारे आफसनों को रत्ती भर नुक्सान नहीं पहुचना चाहिए बस चलिए दाउजी अ तुमनों ही जाओ यहां से वरना काट के रख दूगा और को यहां पे नहीं रहेगा जाओ यहां से एक पूरभ है को दूसरा पस्चिम ना इन दोनों में कभी मेल होगा ने कभी इस गाउं हुआ हुआ है हुआ है हुआ है जागो पिन उन्हें कुछ चाहिए अपने आप तेरे मालिक एकलास पानी भी नहीं मांगेंगी पूछूँगा तो हमेशा कितर नाभी बूलेंगे पणे लाओं सबजिए मुझे टो पहले ही पता था मौलकीन आपके खाने का पूछेंगी आप उनके दवा का पूछेंगे मुघे तो कोई बुच्था ही नहीं दूदलाओं गर्मागरम नए गोविंद तुम्हें काम करो पुराईद को बुला लाओ एक तो शनी की महादशा चल रही है कहां चल रही है उपर से शुकर निचले स्थान पर बैठा हुआ है मन की शान्ती हो कैसे सकती है इसलिए तो आपको बुला है ना पंडी जी आप ही कुछ उपाए बताए बताए उपाए तो मैं पिछले पांस साल से बता रहा हूं लेकिन जजमान मेरी बात हमेशा टाल देते हैं देखिए मेरा कहना मानिए अपना सस्थी पूरती का उत्सो मनाईए सारे नाते रिष्टेदारों को बुला कर नौगरों की शान्ती का पाट करवा दीजिए घर में रौनक होगी तो बीबी जी की तबियत जो नरम गरम चल र ठीक है गोविन बुला लो सब को इसे भी रखो और यह बॉटल लख दो इसे भी रखो और यह बिस्क्रिट लो आपके अलावा वहां सभी लोगा पहुचे होंगे क्या सूचेंगे वो लोग क्या आपको बिलकुल पड़ी नहीं है आपका कौन सा बाबुजी के सथ खुन का रिष्टा है अपका कौन सा इसे केसे निकल जाएगी मंगला को लिए बिला पापा क्या हुआ पापा आ लाव यू टेक ए सई सुट पाबा लाव यू टू भाइड लॉ पाइड बाबं संवर आपकी नहीं है यू डू टेरे खाने लायक तो पकि गया होगा हरे गोवें यू नो तुम यह ए नहीं पे खडा हू नहीं है नहीं बटा इजाताँ, नाईना बीटिया कि आने से पहले इस यहा! Placi! को हमाला म आपनी घड़ी निकाले है! और मैं आपके लिए घड़ी लेकर आईयो! वाझ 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 यहाई आज इसम्सक्राह वाझ वाझ गधी अज़ा? अरे गड़ी तो बहुत अच्छी है लेकिन इतने पैसे खर्च करने की क्या ज़रूरत थी कौन से मेरे पैसे लगे पिल तो डाड़ी नहीं चुका है ना लो और सुना डॉक्टरी साइबा तुम्हारी डॉक्टरी कहां तक पहुंची ए अपना चोटू है ना चोटू पहली से दूसरी से तीसरी से चोटी में पहुंच गया लेकिन मंगला बीटिया की डॉक्टरी अभी तक पुरी नहीं हुई अरे गोविन डॉक्टरी करने के लिए पाच साल लगते है चोड़िये चोड़िये कोई अगर दिल लगा कर पड़े ना तो साल दो साल बहुत हो गए यह आप मान लेते हैं आप कौन सी बात मनवानी है श्यर वास आइजया है वी अगरी ड़ी कियो नहीं कि शुष्टी पूर्ती की मौके पर हम ड़ण और दादी मा की शाधी फिर से करा दें वाँ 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 अ अशुन लिया दूने उन्ने का शुपाएंगे और सब कि अधाय चाप क्या है यह कुटों के लिए गास्पूस गास्पूस परेश्छे जाए जाके मंदाल लेगा बाबुजी आपका नाष्टा कि अर्यों रुद्र पिन चुप करा बेकार में क्यूं चलवा रहा है इसलिए चलवारा ऑधाय जी ताकि सबस्क्राइब शोर का शोर इस घर में सुना ही नहीं है रुद्र बाबु यह तो खुशियों का राग है सुना है उस घर के मालिक और मालकिन फिर से करें हैं पाऊ कबर में लटक रहे हैं बुठे बुड़िया के और शाधी रचाने चले हैं अरे फेरे फेरते ही राम नाम सत्य हो जाएगा माँ यह गहने बखसे में रख देती हूं माँ इंदर भया की याद आ रही है 25 साल बेद के इस बात को आपको अभी उनकी याद सताती है हाँ बेटी इंसान चले जाते हैं उनकी याद रह जाती है जिस तरह 25 सालों से इस अंजीर इस ढबे में बंध है उसी तरह उसकी याद मेरे दिल में कैद है काश मैं इंदर के परिवार को एक बार देख पाती है बस एक बार आपकी वज़े से आपकी जित की वज़े से मालकी नहीं तनी दुखी है अरे 25 साल गुजर गए उस बात को आप तो गुसा दुख दीजिए मालकी ने एक बार इंदर बाबो के परिवार को देखना चाहती है वो जो इस घर के सुक शांती मान सम्मान सबको मिट्टे में मिला कर चला गया उसके लिए तुम्हारी मालकीन को क्यों इतना प्यार उमणा रहा है वो बेचारा तो इस दुनिया में ही नहीं रहा उसके लिए बुरा बला मत बोलिया वही दुनिया में नहीं रहा तो किसे देखना चाहती हो क्यों बेटा नहीं रहा तो उसके बाल बच्चे क्या हमारे बच्चे नहीं रहे आज तक नहीं रहे तो आज अचानक क्या हो गया ह अब तक जीने की एक आसी थी मन में लेकिन अब लगता है उन्हें देखे बगारी मर जाओकी मां मां सुनो तो मंगला जाओ गोविन जाओ मंबई वालों के भी तार भेज़ दो माँ पैल्स, माँ बड़ीज, माँ अप्रेंद्स तोधें वीवाल ग्राजुएड़ड़ें पीछे बच्पन पड़ा है और आगे जवानी खड़ा है आज हम एक दूसरी से जुदा हो जाएंगे और कल नजाने कहा होंगे I'm really sad this is the last day of college Hey you By the way, we'll miss you We'll really miss you, Miss Jade Lee Don't take my time It's the last day आवारा सब का दिल चुरा के मैं चला हलो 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 मिस्स अगारकर we all know you love पुराना क्रिकेटर का अवासकर but we are very very sorry to tell you there is no one greater than अपना सचेंट अडुलकर वो दिन वो पहार याद आए कालेज का मलहार याद आए कैंटेन की तक्रार याद आए लाइबरी का प्यार याद आए खुबसूरत जवां दिल नशी लरकिया चाहती थी मुझे सब हसी लरकिया खुस्तल वाली खेड़की के पिछे करना इंतजार याद आए वो अदा वो हसी वो अदा वो हसी वो हया वो नजर आरा रा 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 मैं दीवाना मैं आवारा सबका दे चुरा के मैं चला आखों में चराख जिन में लाई मंजिलों की रोशनी दिखाई धीरे धीरे उमीदे जगाई सबको सबका रस सब बुलाई कुछ तो बिंदास है कुछ फरेशान है वक्त की बात से सारे अंजान है दुनिया में नाम कमाई जाने कौन स्टार बन जाई अब शुरू हो गया अब शुरू हो गया जिन्दगी का सफर आरारारारारारा मैं दीबाता मैं आमारा सबका दिल चुदा के मैं चला ये लो मा है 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 आई ग्राजुएरेड वहाँ खुश रहो माम ये कहां जाने की ताया जो मत बताना मा तुम ही सोचो वारनास नहीं वेशनुदेवी बिलकुल नहीं वैसे हमारा ऐसा कोई रिषदार भी नहीं जो हमें अपने घर बुला है ये तो मा से ही पूछना मैं मा से ही पूछ रहा हूं मा आप लोग कहा जा रहे है आप लोग नहीं हम सब लोग हम सब तुम्हारे दादाजी की यहां दादाजी की घर हाँ बेटा इतने सालों बाद उनके यहां से चिट्थी आई है हम सब को गाउं बुलाया है लेकिन आज शाम की चेन से वहाँ भाया यहाँ यहाँ हलो हम मुंबई से आए है आये आये सामान अंदर सामान तो आता ही रहेगा आप लोग पहले अंदर तु चलिए अधिए आये चलो अधिए आये आये मालकिन मालकिन उठीए तो देखे तो कोन आ है मुंबई वाले आये है आये आये पर कुछ आह बुए कि अच्छा है तीपा तीपा है दो ते में तो काउंसी ग्लास में हूा है एक नास और तुम अब है जी मैंने LLB किया है यहने के इंजिनियरिंग नहीं वकील मुझे तो पहले ही पता था देखो ना जैसे हीरे जैसे बच्चों का सुख देखने मेरे इंदर के भाग में नहीं लिखा था अरे यह क्या है मालकिन खुद तो जित करके इन लोगों को यहां बुलाया और खुश होने के बजाए खुदीर हो रही है डाप्टर ने क्या का है खूप खुश रहो कहा यह नहीं इनको इनका कमरा दिखा हाँ आए जली जाओ बिट्टे नमस्ते बहु वैसे तो यह सारा घरी तुमारा है खुश रहो काश के इंदर के रहते मिलती तो तुझे कुछ और या अशिर्वाद दे पाती मैं लेकिन जैसे बगवान की बर्स अधक गये होंगे ना सफर में जी अरे कितना लंबा सफर है कोई बात ने बाराम कीजिए सुबे हुटे मैं आपको बढ़िया सा नस्टा के लाओंगा अरे सा नस्टा के लाओंगा की कि लाओंगा नस्टा झाल झाल आपके दादाजी अभी अभी नीन से जा गए है न इसलिए वो थोड़ा से सुमध तक सम ठीक हो जाएगा आप लोग अब आप आप कीजिए अब हम यह नहीं रहेंगे मा सुबह होते ही लोट जाएगे अभे माँ घर प्यार बुला के बेज़त करने का क्या मतलब इन्होंने हमें प्यार की वजय से नहीं बुलाया अपनी बीमार पत्नी का दिल रखने के लिए बुला भेजाया उनकी बीमार पत्नी तुम्हारी दादी है और वो तुम्हारे दादा तुम्हारे पिता के पिता सो वाट मा हमारे किस पाप की कमी है बहुत बड़ी कमी है अभे हमारे सर पर बुज़ूर्गों का साया नहीं है बिटा माँ अभे जब तक तुम्हारे पिता जिंदा रहे, वो हमेशा इसी कोशिश में रहे कि किसी भी तरह, तुहारे दादाजी का गुस्सा शान्त करें, तुम्हें उनके करीब ले आएं, लेकिन, बिटा, अब ये जिम्मेदारी तुम्हारी है, तुम अब किसी भी तरह, अपने डाडी की अधूरी इच्फ पूरी करो, बिटा, देखो बिटा, बडों के सामने जु नहीं होता क्योंकि बड़ों की नाराज की जो है वो सिर्फ सत्ता पर होती है बीतर की गहराई में तो बहुत सारा प्यार होता है हाँ भीया दादी मान ने जब मेरा हाद चुआ था तो मेरे रोंग्टे खड़े हो गए थी और तुम्हारी आके भी तो भर आई थी ना चल चल म क्या मशीन है ना साबू ना बुरूस ना ब्लेड ना पानी आपके पोते जी जब बंबय वापत जाएंगे ना तब उनको बोल देना ये मशीन मुझे दे जाए उस मशीन से मैं आपकी दाड़ी वी वी क्या कर रहा है तू काम के तरफ ध्यान दे माफ करना माफ करना कौन ही सुभी सुभी हावाज कर रहा है अई मर गया मर गया बच गया टेबल की गड़ी थी दीवार की गड़ी नहीं थी लगता है पार जंजे ना ही नहीं है जो इतना टाइम लगा रही है गुड मोरिंग बच्चा पाटी लाइन में लाइन में लाइन में क्यों क्यों ओ यह और बात्रूम नहीं है है ना घर के बीतर में ओके सिया वहां लेडीज ही नाती है लेकिन तुम तो बच्चे लोग हो तुम बाहर भी ना सकते हो है ना कोई लेडीज ने देख लिया तो यह बच्चे तो बहुत देज हैं क्या करें अखिएा अंदर बाहर राएite ऑन छे इन記 ऑन डीका लाइख लोग्सित लाइज टकते करया यहें रेल गडिंदेश कंटरवाला यहा थ очень anch writers जब तक अंदर वाला बहर आता है और हमें खेल आंध रुक रुक क्या हुआ ने रुख गये स्टेशन आ गया खेल खत्म फाउल फाउल सबसे आगे मैं था ओके तुम सब जीतक है मैं हार गया वो क्या है उदर और बात्रूमे तो पहले क्यों नहीं बताया उसमें क२ंदी नहीं है नो प्रोब्म मैं गाना गार काम से ला रूंगा थेड़ गंटे जे क्या करी थी बात्रूम में मैं थेड़ गंटे थोड़ी ना थी बात्रूम में फॉल फॉल मैं तुझे बताता हूँ है यह बरेथ्लिस के स्टायर में शास ली बिना कॉन कहा रहे वही दिदी मुंबाई वाला ओ पा-पा-पा ठोकर में है ये आपके मुझे छेड़ जाए सुन्दरी तुम उस्वाई तुम क्यो चीकरव? चीक तो बुदर से आएगी अबाज हमद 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 क्या हुआ सुन्दरी सुन्दरी देखास् मुंबई वाली का मुखड़ा मुखड़े के अलावा और सब कुछ देखा उसके चहरे पे तो साबुन लगा हुआ था ओ रहा है वो मुंबई वाला क्या करूं हाए कुछ कुछ होता है हाए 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 द्रपीशा हाई बड़ी बुआ तो किसरे नहीं चोटी बुआ हूं सॉरी पहली बार में लहना इसलिए कंफ्यूज जो अरे अरे तुम क्यों अपना हाथ खराब कर रहे हो अरे इसमें हाथ खराब करने की क्या बात है अपना ही घर है वैसे भी मुझे ये सब करना बहुत पसंद है आपको पता है दरसल मेरा आइडिया होटेल खोलने का था ये वकील तो मैं यूही धोके से बन गया चोटी पौर एक बार बताईए घर में मिक्सर ग्राइंडर होते हुए भी आप सिलबटे पर दाल क्यों पीसरें वह इसलिए क्योंकि तुम्हारे दादा जी सिर्फ इस पर पिसी हुई दाल के ही वड़े पसंद करते हैं अउच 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 दब गया उंगली इस ओके कुछ नहीं हुआ चोटी बॉट मुझे इतनी सी चोट लगी और आप इतना घबर आ गई जब दिल में इतना प्यार है तो कल रात आपने मुझे बात क्यों नहीं की कोई भी तुमसे बात नहीं कर रहा था इसलिए मैं भी चुपचाप रहे गई अभी लाई अरे आप क्यों तक्रीफ कर रही है मैं लेकर जाता हूं इतनी अच्छी खुश्पू उसने वड़ों की तो नहीं हो सकती इसमें जरूर आपकी उंग्यों की खुश्पू भी शामल है अब है कि यहां रखों वह जी के तो बड़े संदरबाल है बड़ी बुआ क्या फुपा जी बहुत पुराने खयालों के हैं नहीं तो क्यों नहीं यह जो एक चोटी बना रखी आपने आपके फेस कट के हिसाब से तो दो चोटी आपको बहुत सूट करेंगी हां बड़ी अच्छी लगोंगी न इस मैं बना कर देता हूं दो चोटियां तुम तुम बनाओंगे हां क्यों नहीं जरा घूम यह तो असल में तो मेरा इडिया हैस्टालिस बनने का था यह वकील तो मैं यूहीं धोके से बन गया क्या बाल है आपके लेकिन कभी-कभी शैंपू के अलावा शिका काई से भी धोया जाएंगे हां हां सच can I have a dance thank you अब यही हैसल रखना अच्छा तो यह वड़े बन रहे तुम्हारे है राम अभे ने चोटिया बनाने में सब भूला दिया हां बहुत नन्नी मुनी हो ना दो चोटिया लटका के घुमने के लिए ऐसा भी अभे नहीं का था हां यह कोई उम्र छलो मैंने का था है चल्ओ मैंने काहा बस लेकिन चाची यह कोई जहकरने की बात अच्छा जले भूले जैसे भी हो बहार लेओ बू के बैठें है सच पताऊं बडी आपार बड़ि उम्रवालों को कम उम्रवालों की उम्र और कम होते दे हरा एक बात बथाऊ बिल trillion आश्वर ए रही सो तूम्हारी बातों म op में बिल्कुल नहीं आणे वाली बिल्कुल नहीं आइगे मुझे पता है आप intelligent है तभी तो मेरी आपiese की जम defender पूजा के लिए पूल ले रहे थी पूजा कौन पूजा कौन नहीं भगवान की पूजा के लिए वह हमारे बंबे में तो फूल वाला घर पे ही पूल ले आता है हमारी मुंबई ओ कितने में खरीदे तुमने मुंबई मेरा मतलब वो नहीं है देखो यह अपनी मुंबई का र पूल तो क्या कोई एक पत्ती भी नहीं तोड़ सकता क्या समझी हां और वो तुम्हारे भाईया कहा मूठ चुपाई बैठे नजर ही नहीं आते पलटके तो देखो नाग के आगे ही नजर आएंगे रह गईज अटके क्या है कि अपनी सूरत ही को ऐसी कूबर की कंडे जैसी कमाइन गाइस फालों यह नूट यू इस फालों मी तरह रूब तो देखो जैसे इसके बाप का घर हो उसके बाप का नहीं तेरे और मेरे बाप का है नजाने क्या समझती है आपने आपको यह कौन है डाडी के किसी दोस्ट की लड़की है बच्पन से यहां आती जाती रही है तो दादाजी की लाटली बन गये तुम देखो मैं मैं से कैसा सीधा करता हूं डोंट बोरे हम खबरदार तुम मैंसे कोई भी उसकी तरफ नहीं जाएगा अपनी पाटी अलग उसकी अलग यह भी कोई कहने की बात है दीदी हम जियेंगे तो आपके साथ मरेंगे तो आपके साथ आखिरा अमारी गुट ओके चलो तुमनों सब फ बिना आम पार के तो गिली डंडा ही हो सकता है और जहां तक क्रिकेट का सवाल है इंटरनाशनल गेम है उसके कुछ रूल्स है बहुत चान कारी है तुमें क्रिकेट के बारे में असल में तो आइडिया क्रिकेटर बनने का था यह वकील तुम्हारे यहां केबल टीवी है यहां नहीं चलेगा ठीक है नहीं पैंकता बॉल पैंको आजाद देखता हूं कितने सिक्सर्स मागती है चलो अब देखते हैं लेडीज क्रिकेट कैसे खेलती है कम आन हुआ हाँ यू चॉकलेट याै ये जिस को à अब है कोया हाँ जा हेँ नहीं चॉकलेट येयया कैसे रिषवत टीओ है ये और गे तो और दो शैर्सलूorn बत अब मुंझे भी खेलने दो गे खेलना क्या इसी तरह तुम छोफलेटा हम तुम्हें नजसरी के MILDAY पनादेंगे century ğin green अभी सह संवे मुझे कैप्टन बनाइ था जा तुम्हें एमपार बनादेंगे फोन चोफलेट के लिए तुम लोग आपम इमान पीह स dew में चाहमा अट वा है वह जाओ तो वो उट के जा रही है क्या नाम है उसकार कुछ जंगलाशा याज सा सुनाई देता यह बार बोलकर देखो जंगला कि खाहत जंगला के 명ं मुह xuश जल्द से और एक चम्मा शक्कर उढ़ार के पूरा डिबबा लेकर आती और हमाई पे हुकुम चलाते हैं अरे भावजी थोड़ी सी चेनी ले लो भावजी थोड़ी सी अंदर जाके ले ले अच्छा डबबा भरके ले ले ना अमेशा की ता दादी यह कैसा नाम रखाया अप लोगोंने मे अज की जमाने में इतना पुराना नाम कोई रखता है मंगला तर असले तो मेरा नाम है तेरे माता पिता मुझे इतना प्यार करते हैं कि उन्होंने मेरा नाम तुझे दे दिया वाव वाव क्या है अच्छा लगेगा डॉक्टर मंगला जैकुमार सुलंकी मेबी एस ना बोल सबको अपनी तरफ मिला कि मुझे चिडा रहा है मंगला जंगला मंगला जंगला तो हो गई छेडशार शुरू अब यहीं आगे चल कर प्यार में बदल जाती है और यहीं तो होवे है फिलम में और बोजी आप जो कहती है न कि इस लड़की से घर में रॉनक है अरे इसे तो घर से विदा करने का जी ही ने करेगा आपका सोबे को हूँ अपने पोते से ही फेरे फिर वालो घर की घर में बनी रहेगी चोड़े गोबर के कंडी जैसी तो शकल है उसकी तू ही कर ले उसे ब्या अरे फट कर लेती लेकिन क्या करू मेरा मरद है बड़ा जल्ला काट के फे से केलेंगे बॉल कोन लिक आएगा भाया मैं आपके आपके हैं मैं विश्व प्रताप जी का पोता हूं मुंबै से आया हूँ यारी तुम इंद्र की बेटी हो जी आप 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 लोगों को अच्छा नहीं लगा मैं जाता हूं आप चोड़िया ताओ जी रुद्र अपना दिमाग ठंडर रखो इतनी गर्मी खाने की जरूत नहीं है राम नावमे को नदी पार के मंदर में उत्सो हो गया जमान तो मैं यह कह रहा था उस दिन आप से परिवार वहां जाकर पुजारी को वस्तरादी भेंट करके आप वापिस आ जाए और आने के बाद अपना सश्टी पूर्ति मना लीजिए उसके बाद फिर पंच्वी का दि दिन तो बहुत शुब निकलता है उस दिन आप इनके विवा की रसम पूरी कर लें मतलब बारा दिन के बाद जी क्यों बेटाए तुम्हे कोई दिक्कत है बारा दिन के बाद नहीं दिक्कत तो कोई नहीं है बीच में जरूरी काम के लिए शायद शेहर जाना पड़ेगा इ मेरे पास तो सिर्फ पांसो किनोट है मेरे पास चुट्टे नहीं मेरे पास है ये लीजे लाओ तो श्रीपाल पंडी जी को पांसो एक रुपए देना नानी मा की शादी थुअ क कपी हो चुकी है ये डादा जी की शष्थिपूरती की शादी है उनकी साथवी है ना साथवी तो बाकी के 69 नानिया का है यह क्या हो रहा है मिस्टर आजकर जिसे देखो डॉक्टर बना फिरता है चुपकर मैं नहीं का तैसे महलम लगाने के लिए बहुत दर्था मेरे पाऊ में थैंक यू दादी मा दवालो ददिया उम्र की वज़े से है य ऊम्र यू दूसरे की वी उतनी है ये बताव इसमें दर्थ क्यों नहीं है डॉक्तर मंगला जंगला जंगला जसरता रहता है किस बेचारी को मंगला को ।सो हूर को मा कोुई बैचारी म्यों नहीं यह वो बहुत चालू है दीपा ओके माँ अगर तू कहती है तो अभी जा के सॉझे को रहने दे रहने दे कोई जरूरत नहीं है काम ले पड़ जाएगा अरे सुन तो अभे कि झालूरत नहीं तुरूरत नहीं दो कैर सुन दोड़ rozतिव करszके सॉक्त करेसे हैं कर लोक बञ संय है कि मिल्दी तुरूरत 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 नहीं है द्जदेत node तुरुरुरुरु कुछ नहीं चाहिती चुट गई थी और हएए कि उसकी लाटी छोट गई थी माफी मांगा था आपसे फिर भी आप से मारे जा रहे थे क्या हुआ कि आपको छोड़ा मुझे इंद्र प्रताफ का बेटा गाउं आया हुआ है मैं तो उसी दिन माट डालता लेकिन ताउची ने मेरा हाथ पकड़ लिया अब भले ही मुझे छुपकर रवार करना पड़े जब तक उसे नहीं माट डालता मुझे चैनरी मिलेगा पंड करो इसकी हमासी में दिमाग खराब हो रहा है अच्छा हुआ दीदी आपने बता दिया आपको दिमाग शाड़ा हुआ के बैल गाडी में बैटकर पिक्चर देखने जा रहे हो हाँ काउं में आए हो तो बैल गाडी में भी बैटना चाहिए यर राइट वैसे ये ट्रैक लेकिन इस बीट से तो छे बजे वाले शो में भी नहीं पहुंचोगे जिनको बारा का शो देखता है वो मेरे साथ आजा अब एक की सवारी और है मैं बेशर मकसर नहीं जाती लेकिन मैं जाता हूं ना क्या दीदी क्यों देरी लगा रहे हो पिक्चर छूप जाएगी में बाव खा रही अब क्या हूं यह गलत फैमी में मत रहे ना मैं ट्रैक्टर पेसले बैठी हूँ क्योंकि ये मेरे दादाजी का है ठीक है मैंने कब कहा तुम्हारे पती का है मेरा पती ट्रैक्टर नहीं चलाता तो क्या लॉली चलाता है तुम्हारी चाय में जहर डाल की तुम्हें मार देती और अगर तुम मेरी बीवी होती तो वो चाय में खुशी से पी लेता बच्चो फोल्ड आउन मैं स्पीर बढ़ा रहा हूं जैसे ये ट्रैक्टर दादाजी का है वैसे ही मैं भी उनीका हूं तुम मुझे पकड़ सकती हो कोई कुछ नहीं सोचेगा पकड़ लो मुझे कोई दूसरा ढूंढ लो ओके चोड़ना चुप ये नखली है ना अब ये बढ़ा खी टो भी आई ये इंजन बन कर दो भाईया जंगली हाती है बिगड़ गए तो रौंद के रख देंगे तेजा कहाँ है कौन तेजा पेरा पाफ है ये ये मेरा है तो फिर में हाथ का रहा हूं उस तरह दूसरा है ना ये हाथ उस तरव रखो तो मेरे गंदे पर रखो सीधी तरह बैटने तो तेरी टांग तोड़के हाथ में दे दुगा मिरसे किया तो मुझे बताना तुम यहां बैठो ना कार्थिक मेरी सीट पर आजाओ जी भाईया है हिरो बगीचे में गुम रहा है क्या यह लाल टूपी जल्दी नीचे बैठ हाई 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 क्या नाम है आपका शकीला शकीला कितना अच्छा नाम है इस लड़की का नाम पता है है मंगला जंगला इंप उसटे मेरा नाम नहीं पूछा अरे तो क्या हुआ कहां की रहने वाली हो मुंबई पर हम यह बचारी गाउं की है बहरिया खेडा की उस ने नहीं पूछा तो क्या हुआ अब किसी गाउं से निकल आप अंग्रेजी भी बोलने लगी है वैसे मुंभे में कहा रहती हो कमाठीपूरा रेद लाइट एरिया कब आओगे मुझसे मिलने कमाठीपूरा अब जोक इतना भी फ़नी नहीं था लेकिन तुमने जवाब नहीं दिया कब जाओगे मिलने मैं आइस क्रीम में ही चोकलेट खाऊँगा यह चोकलेट नहीं मिलती मूबन करो और आइस क्रीम खाऊ क्या दीदी मूबन करूँगा तो खाऊंगा कैसे हाँ एाँ तूमंतर काली तेरवचन नजाएखाली अब्रकडबर ओम्जैम बैम वैम शकलकपलक डख फाइव स्टार वाव थेंक्यू अबै भाया यह कैसे मैजिक मैजिक चौकले तो तुम जेएब में लिए गूमते हो रिश्वत देने के लिए तो क्या यकीन नहीं होता तुम्हें डाउट है ओके अपनी कोई चीज़ दो मुझे यह ब्रेसलेट दो मुझे क्यों क्योंकि मैं इसे लड्डू बना कर देखाऊंगा लड्डू जी हाँ ठीक है यह लो चूमंतर काली तेरा वचन ना जाए खाली अबरदोम शकलाक अबलक तुम सब के लिए फ्रेश फ्रेश बूंती तुम भी दो तुम भी लो तुम भी खाओ तुम भी खाओ तुम भी खाओ वाव भाईया यह दिश्में भी एक अग्डू जैसा है और खाएंगे भाईया अब भी खाओ अब देना दीदी शट अब यह चला की मैं खूब समस्ती हूँ चलो मेरा ब्रेसलेट वापस करो प्रेसलेट हम वह तो लड्डू बन गया और सबने खावी लिया ब्रेसलेट बिकम लड्डू लड्डू बिकम ब्रेसलेट इस अल वन इंद शेम भाई मुझे तो पहले ही पता था है घर आ गया क्या हूँ यहां सर रखके सोने का क्या मतलब मतलब ही हूँ कि जब इंसान तकावा हूँ तो खात के बोरे पर भी सर रखकर सो सकता है ओ गुद नाइट गुद नाइट अब है हाई यह मंगला का प्रेसलेट है ना हाँ वो नीचे पड़ा मिला था मंगला तो कह रहे थी कि जादू दिखाने के भाने से तुमने उससे ले लिया हाँ वो ऐसे ही यह नो तुम मंगला को चाने लगी हो ना अरे मां भी देखो अभे तुम्हारे दादा जी पहले हमसे बिटा बहुत नाराज है अब अगर उनको इस बात का पता चल गया ना तो वो अपने करीब के रिष्टेदारों में ही मंगला के लिए लड़का देख रहे हैं हम माव हमसे करीबी रिष्टेदार उनका और कौन हो सकता है खाय मिठाय अर्य पले बताना था यह भी बिता थे बर्ढे नहीं है मुझे मेरा ब्रेस lid वापसट करीबीक्न और इस लड़ी नहीं सबस्क्राण नहीं था उपक्राण भश्मुन उइसमे बाहन राज़गा नहीं था था तुम्हारे सामने ही नेम्हें सक्षा लड़ु बन तो कांसे लड्डू मंगवा कर देती हूं? ऐसा कोई लड्डू नहीं चलेगा? वही जो तुमने खाया था वही चाहिए उसी से बनेगा ना ब्रेसलेट? ब्रेसलेट बिकाम्स लड्डू, लड्डू बिकाम्स ब्रेसलेट, ओके? आउँ! मस्री भारी यह जवानी है, ना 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 गुद मॉर्निंग, यह है यह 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 पैंचिर प्लीज फटा फटा इसली करते हैं इतना बल्चाने की जूरत नहीं अहां संद्री, वह फिर उदर गया है कितार? उसी पिना कुंडी वाले बात्रूम में तुम भी जाओ ना हाँ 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 ए पैंटो दीदी जाओ आज फ्रीशो दिखाती हूँ तुम भी क्या याद करोगे? सपनो मेरोज आज आज संद्रकी में आना सनमी सुनो, तुम्हारे पैंट फटी है आज मैं तेल लेनी के लिए आई हूँ है यह पैटलू फटी है आरे पैटलू फटी है आरे पैटलू फटी है मैं जो चाहिए समझ में नहीं आ रहा है क्या? समझ में आ रहा है, बोलिये तो पागल हो गाहां हैं सब अरे पतलुन फटी है यह है। आ किवैंस रij है किवैंस Mat तो किवच से यह सबर फंस किờ ने उषए ने किवैंस किवैंस वा जाए जा हुआ जाए यह ज़िए पश्चात हनुमान जी भगवान श्री राम जी की अंगूठी लेकर माता सीता की सुमुख पॉंच कर कहते हैं मंगला है तुमने द्वाइ ले ली तुमने द्वाइ ले ली ली कहाने ने खाया आच काने बाद लेली बिल्कुल द्करताय करे आच करें लै जी लेली जी लेली कहाने से पहले या खाने के बाद क्या हुआ उसने भी बिल्कुल ऐसे ही पूछा उसने? किसने? वहाँ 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 यह क्या है मंगला तुमने यह भी की जीन्स के जला दी? ददू पहले उस ही नहीं मुझे सताय था तो क्या हुआ? हग बनता है उसका वह इस घर का असलब होता है जबकि तुम सिर्फ मेरी एक मूह बोली पोती हो तुम नहीं जानती कितने बड़े-बड़े खर के रिष्टे आ रहे उसके लिए हाँ यह कुछ तुम कहो कुछ हम कहे सुक दुख सदा मिलके सहे कुछ तुम कहो कुछ हम कहे सुक दुख सदा मिलके सहे एक दुझे को इतना प्यार दे ये सासे ये जीवन वार देना कभी हो जुदा कुछ तुम कहो कुछ हम कहे सुक दुख सदा मिलके सहे कुछ तुम कहा तुम कहा सुक तुम मिलन की रात हो, मिलन की बात हो लबों पे हो हसे, हाथ में हाथ हो मिलन की रात हो, मिलन की बात हो लबों पे हो हसे, हाथ में हाथ हो हमें जीना है सब के वासते हम खड़े न सचके रास्ते ना कभी हो जुदा उम्र भर सात में हम रहें कुछ तुम कहो, कुछ हम कहें सुक दुक सदा मिल की सहें बास्ते वास्ते वास्ते रास्ते डास्ते जाट झाल झाल जो अपने खाब थे वो पूरे हो गई खुशी के रंग में आज हम थो गए जो अपने खाब थे वो पूरे हो गई खुशी के रंग में आज हम खो गए कोई आखों से दिल में आ गया खुश्बूओं से मन में का गया ना कभी हो जुदा उम्र बर साथ में हम रहें कुछ तुम कहो कुछ हम कहें सुक दुक सदा मिल की सहें कुछ दूए बाव सब्सक्राइब बाव सथंगे घ्लाव सूइट दिया स्वीट किया फोटो आया है फोटोस मुझे भी दिखाऊ ना शो यूँ नहीं, इनका प्रदान किसको दिखाये तुम्हें देखो मुझे फोटो वापस देडो अभे, प्रीज, ये ठीक नहीं होगा अभे, अरे कहां जारे तु काँ पर अभे, प्रीज आपटने में जाना अभे, कहां जारे तु अरे वाँ यह देखो बाबुजी की फोटो कितनी अच्छी आई है और यह तुम्हारी भी वडा खाते हुए हाँ और मेरे पास तुम्हारी तस्वीर भी है आटा खाते हुए यह देखो दादी मा की फोटो कितनी सुन्दर लग रही है वगर तुम तो बहुत अच्छे फोटो के अफर निकले सच हाँ बिल्कुल सच के रहे हैं सच मैंची हैं लाइए अब मुझे दे दीजिए यह फोटोग्राफ हमें देने के लिए नेकाली है नहीं इन्हें मैं अपन दीपार मैंने कभी महसूस नहीं किया है परिवार होने का हिस्सा क्या होता है दादा और दादी का प्यार बुआ का प्यार भरा मजाक और दादी मा के हाथों से खेलाया हुआने वाला यह पिछला हाफता एक सपने के जैसे रहा है जिसे मैं कभी बुलाना नहीं चाहता शश्ची पूर्ती होते ही हम सब चले जाएंगे और मुझे पता है आप हमें फिर कभी नहीं बुलाएंगे इसलिए मैं आप सब को अपने साथ ले जाना चाहता हूँ जब मैं अपनी जिंदगी का पहला केस लड़ूँगा तो सबसे पहले मैं दादा और दादी की तस्वीर के सामने जाऊँगा और हाथ चोड़कर आशरवाद मांगूँगा और वो मुझे आशरवाद दे देंगे जब मेरी बहन की शादी तैह होगी तो मैं अब सब को काड़ भेज़ोंगा लेकिन आप में से कोई भी नहीं आएगा ना दादी मां ना दादाजी ना अंटी ना अंकल कोई भी नहीं दुख तो होगा मुझे पर मुझे पूरा विश्वास है आप सब उसे तस्वीर से ही आशरवादे देंगे अरे आप सब इतने सीरिज क्यों हो गए मैं आपको एक सूपर फोडोग्राफ देखाता हूं बेटी ये इंदर की चेन है इसे तुम पहन लो नहीं दादी मां दादा जी को शायद अच्छा ना लगे मगर हां किसी दिन अगर वो खुद अपनी खुशी से मुझे पहनाएंगे मैं इसे जरूर पहनूंगा कॉझा कॉझा ना ना अपुझा रवर्स कॉझा मुझे भी उठाओ ना नहीं मुझे पहले कल कल promise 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 hi hi बहुत अच्छी लग लही है उस ज्रेस तेंक क्यूंग वैसे तो ये तुरेस सुन्दरी पर जयादा जचेगी मैं साइक्लिंग चैंपियन हुँ और हमेशा फ्रस्त आती हूँ मेरे बहुत है रंडिंग रेस में हमारी दीदी नमबर वन है मेरे भई लगाए बी नमबर वन है अभी पता चल जड़ा है कि नमबर वन कौन है जो जो भी मंदिर वाले तालाब से, कमल का फूल तोड़के लाएगा, वही नंबर वन कह लाएगा, मन्जूर है, मन्जूर है, हाँ, मुझसे कोई पूछेगा, मैं लडगों के साथ कॉमपडेशन नहीं करता, क्यों, घबरा गए, जो बहाने बना रहे हूँ, हम, इजद का सवाल अरे भाया, ओके, अल रबेस दीदी, थैंक्यू, वट लब, वान, टू, ट्री, अरे दीदी तो निकल गई, डोंट वरी, यही लॉट कर आ जाएगे, भाया जल्दी उठो, वदना हम बेट हार जाएगे भाया, उठो, अरे जल्दी उठो, वजना हम बेट हार जाएगे, भ शायद हाने के दर से वही रह गया, हलो, जंगला, मंगला, रुक्यों गई, जाओ, बाइदो वे, थैंक्स, वो किसलिए, क्योंकि दादिमा ने कहीं तरह की सबजियां असली गे में बना कर मेरा वेट बढ़ा दिया, अब तुम्हारे इस चैलेंज से कम से कम दो किलो वेट तुम्हारा वेट क्या है, फिफ्टी, तुम्हारे सद का नहीं, तुम्हारे बॉडी का वेट पुछा है, अब पते चला मेरा वेट, अब पते चला मेरा वेट, हुँ, हाँ, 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 अरे, बेचारी का हैंडल टेडा हो गया, चोट मुझे ही लगी है, प्लीज, यह, यह नहीं, हैप मी, साइकल तो उठाने होगी न, उठो, साइकल चला पाओगी ठीक है तुम सामने बैठो मैं चलाता हूँ मुझे तो पहले ही पता था आए हाए हाए इतनी जल्दी साइकल पर बिठा लिया लगता है जल्दी ही शादी की बिठाई खिलाओगी वह पार में प्यार में पड़ते हैं यह मैंने ही सारी दुनिया कहती है याने की डिदी जीत गई नवा मेरे भाया मंगला से कभी हार ने सकते बोलो ना क्या हूँ भाया मैं हार गया हां में मंगला से हार गया मंगला दीदी जी रए ये जूठी हारजीत समझे बावु आपकी असली हारजीत तब तक नहीं होगी जब तक दादाजी का आशिरुवाद नहीं मिल जाता कर दो लाजो कर दो हुआ सलाम दिल का मैंने आशिक कर ली हुआ सलाम दिल का मैंने आशिक कर ली उम्र भर के लिए तुमसे दोस्ती कर ली हुआ सलाम दिल का मैंने आशिक कर ली हुआ सलाम दिल का मेनी आशिके कर ली हुआ सलाम दिल का मेने आशिके कर ली उम्र भर के लिए तुम से दोस्ती कर ली उम्र भर के लिए तुम से दोस्ती कर हुआ सलाम दिल का दिल का अजब इसी ये चाहत है ये पहली महावबत है पूछो न कैसा हाल है अंधिर में जानों में मैं कोई हूँ ख्यालों में ये तो घजब का साल है प्यार के दिये जलाके मैंने रोशनी कर ली हुआ सलाम दिल का मैंने आशकी कर ली हुआ सलाम दिल का मैंने आशकी कर ली हुआ सलाम दिल का मैंने आशकी कर ली कहीं भी जल जाओं मैं तुझे ही बस पौओं मैं तहरा है तीरा हर जगा नजर में बसी है तू नजारों में छुपी है तू चेहरा है तेरा हर जगा जान जाएगी अगर तूने बेरुखी कर ली हुआ सलाम दिल का मैंने आशकी कर ली हुआ सलाम दिल का मैंने आशकी कर ली उम्र भर के लिए तुमसे दोस्ती कर ली अच्छी डॉक्त्री है डॉक्तर साइबा चोट उस घुट्नी पर लगी है पर मलम इस पर लगा रही है तर लग रहा है तुखी हाना मैं लगा देता हूं बिलकुल नहीं दुखेगा फ्रामिस कोई बदमाशी नहीं करूँगा शराफत से लगाऊँगा फ्रामिस हूं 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 ओके बाबा बदमाशी करूँगा लाओ हूं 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 अच्छा तुमनी जीत कर भी हार के मान ली सच सच बता दू हां एक्तम सच एक तो यही तुम्हारा गुटन चल गया था उपर से में सची बात पता देता तो जखं पे नमक चड़कता हो जाता ना हां हूं हां यूं अच्छी बात है अकर तुमारी मुशी को बुलना कर भाया कि तुम मज़े प्यार करते हो तो मेरा नाम भी मंगला नहीं है कि अब कि आप लोग आपकी तया है क्या बात है आज सब लोग यहां आने के लिए साथ साथ निकले हैं जी हम आपकी राय ले दो थे विश्णुकतार जी कैसी राय जी हम सब लोग इस बार भी कर नीचे मेला लगाने वाले तें माता के मंदिर के आगे पर इंजीनियर साहब की बात सुनकर हम सब लोग डर गए कि बांध की हालत खसता है कहीं एन वक्त पर टूटार गया तो अरे शुब शुब बूलिये रस्तोगी जी कैसे बात कर रहे हैं आप माना कि बांध की मरमत जल से जल्द होनी चाहिए लेकिन ऐस सभी क्या है सब कर माता पर भरोसा है ना जी पेशक मेला लगवाईए मां सब को सभाल लेगी कि माईए बीजी आए बाबुजी दस रुके में छार बार कि समतल बाईए जाए रिंग फिके है नेल पॉलेज जीत के लिए महवा अखोछ हो जाएगी यहा नेल पॉलेज फ्लीज भीडा अजनी बोलो ना अपने जादुगर को फिषिक करके बना देगा चौकलेट कि रिंग देलोंगी यहां बिलकुल फिरिहार कई बडलक हर चीज पाना इतना असान नहीं होता त्रश्थ है यहां बार यहां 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 फार्ट नहीं है यहां लोग वावाँ एक्षेंज कर लो चीज आप लोग आपस में रिंग बदलनो कि एक्सक्यूस मी मिस्टर इस रिंगी बात कर रहा है क्या बाई रूद्रा बाबु अपने वकील को लेकर लाए यह सरा सर जात्ती है विरेंदर प्रताप जी जास्ती वास्ती समझे सरकारी नौकर और तंकाल और चुप बैठो मैं आनके मामलेवाज सरकार को चिठी लेकर हु बान में छेद नहीं किया जाएगा इसी बात के लिए तो कोड से इस्टे ओडर लेकर रहा है दिखाओ वकील इनको वो क्या है अरे समझे स्टे ओडर हम सब मिलके दो दो हाथ लगाएंगे दो में बान में छेद हो जाएगा इन लोगों से बात करना ही बेकार है विश्णू आप कानून कैसे जानते हैं? बात तो उसकी ठीक है वैसे प्रान हानी का डर बताकर हमारा स्टे अओडर कैंसल करवा सकता है बलकि हम लोगों को जैल भी बिजवा सकता है वैसे लड़का कानून जानता है कौन हो बाबु नाम क्या है तुम्हारा अभेंदर विश्नु प्रताप सिंग यानि कि आप विश्नु जी के पोते हो जी अरे शेर ही के घर में शेर पैदा होते हैं दादा का नाम पोता ही रोशन करेगा अरे बोलो अभेंदर विश्नु प्रताप सिंग की जिन्दावाद अभें बाबु जिन्दावाद अभें बाबु अभें बाबु अभें बाबु अ किसी दिन अगर दादा जी खुद अपनी खुशी से मुझे पेनाएंगे मैं ऐसे जरूर पेनाओंगा बेटे मैं आज ही अपने हाथों से ये चिन तुमें पेनाओंगा अबय बाबु आज दादा जी बहुत खुश हुए हैं ये मोका छोड़ना नहीं मंगला का हाथ मंगलो उनसे फण बुट्डा बुड़ी के शारी रचाना आयाegen था ना फिर गाउं के मामले में क्यों दखल दे राएं ये मामला कोट में हैं वहींज इसका फैसला बर जाएंगे और छेत किया दो लोग पानी में नहीं खून में बह के मरेंगे याद रखना ऐसे कितने लोगों को मार दोगे तुम्हां सबसे पहले तो मैं तेरे खांदान को तभा करूँगा उसके बाद तेरे आखों के सामने तेरे दादा को काट कर मंदिर में बली चाड़ कर दोचा है। अभी नहीं अभी रुदट हो रुदट हो रुदट हो कियो आये हो यहां ? किसलिए आये हो ? एक बार तुम्हारे बापने आग लगाई थी जिसमें हमारे दोना सुखी परीवार जुलस रहे हैं और आज तुम यहां आए हो उसी आज में घीर डालने के लिए जिस परिवार का प्यार वापस हासित करने के मैं कोशिच कर रहा हूँ उसे पर तुम पाली फेर रहे हो अरे तुम्हारे बाप ने तो हम लोगों से दो टुकुडे में भाटा लेकिन लगता है तुम तो पूरे गाव के डोटु कुडे करोगी जाओ तुम चलो जाओ यहां से यहां तुम्हारी कोई जरूरत नहीं है इस गाव से चलो जाओ पता था मुझे तुम यहीं पर मिलोगे बहुत दुखे हो ना दादा जी नो तुम पर हाथ उठा दिया तुम्हारा यह गुस्सा बिल्कुल वाजिब है लेकिन दादा जी का थपड मारना भी तो वाजिब था तुम जानते हो यह रुद्र प्रताप कौन है नहीं तो फिर यह भी नहीं जानते होंगे कि अपने सामने वाले कोठी में कौन लोग रहते हैं वो तुम्हारे दादा जी के सगी छूटी बहन का घर है भै क्योंके दादा जी अपनी इकलोती बहन को हमेशा अपनी आँखों के आगे देखना चाहते थे इसलिए उन्होंने अपने दोस्त वीरेंद प्रताप से अपनी बहन का ब्यहा कर दिया इसके बाद यह दोनों परिवार बस नाम के लिए यह दूर रहे गे थे वरना दादा ज उनके छोटे भाई नरेंदर प्रताप तुम्हारे दादाजी की बड़ी इद्जत करते थे सब लोग यही चाहते थे कि यह रिष्टा पिढ़ी दर पिढ़ी ऐसे ही चलता रहे जब यहाँ विरेंदर प्रताप के भाई नरेंदर प्रताप की बेटे अमृता बड़ी हुई तो उनका ब्या तुम्हारे पिता इंदर प्रताफ से करना चाहा वैसे भी उस बेचारी को बच्छपन से यही समझाया गया था कि इंदर प्रताफ ही उसका होने वाला पुती है अरे इंद्रो तुम चुप क्यों हो कुछ बोलो भी बेटे वीरेंद्र प्रताफ आज तुम इसके मूझ से हा करवा ही लो देखो इंद्र नरेंद्र की बेटी अमरितास से तुमारा ब्या तो होने वाला है अब मेरी शांती बेटी के लिए अच्छा रिष्टा आ गया है अब हम चाहते हैं कि दोनों बेटीों के ब्या एक साहा एक ही मंड़ें में कर दिया जाए तुमारे क्या रहा है जी मेरा तो ये फाइनल येर है और इस साल तो में शादी के बारे में सोच भी नी सकता बात तो इंदर की सही है इसकी इतने सालों की मेहनत हम अपने स्वार्थ के लिए जायर नहीं कर सकते ठीक है इस साल नहीं तो अगले साल हो जाएगी शादी भाई साप फिलाल हम इंदर प्रताप और अमरता की सगाई करके शांती की सादी कर देते हैं फिर अगले साल इन ही दुनों में इंदर और अमरता की शादी भी हो जाएगी ठीक है ना भाई साप ये भी ठीक है विश्णू शही है तो इंदुक भाई सगाई करने में तो तुम्हें कोई इतराज नहीं है ना यही तुम्हारे पिता ने गल्ती की उसने एक साल की महुलत तो मांग ली पर असल बात नहीं बताए कि वो बंबई में तुम्हारी मा से प्यार करता था लेकिन वक्त किसी के लिए ठहरता नहीं देखते देखते साल गुजर गया और जैसे ही तय था शादी का दिन भी आ पहुँचा दिदी ये काला टीका लगा लो हाई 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 कतल कर रही हो साली जी आज तो सच्ची बस भी कीजी पता है सब्लों मुझे क्या कह रहे है क्या शाथि को एक साल भी नहीं हुए और अतना बड़ा पेट अरे दमाजी आपको बुला रहे हैं दूले की यहां जोड़ा लेकर ज प्रश्चेशन गये हैं लगता है वह शहर जा रहे हैं क्या अब है कि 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 इंदर वाब आपके नाम चिठी दे कर गये हैं कि बाओ जी मैं अमरिता से शादी नहीं कर सकता क्यूंकि मैं मुंबई में एक लड़की से प्यार करता हूं और उसी से शादी करने जा रहा हूं हो सके तो मुझे माफ कर दे ना स эксперु करते हैं बादी झाहन मैं बादी झाहनी झाहनी यर यादी झाहनी управ kendimi, बखिअका था करता अוכ ड़्टा प्रिट भफे किनो इता प्रिट ऑी बड़ा वीस्टोरे पनें, बड़ा अगर तुमारे बेटी का शेहर में नेन मटक का चल दा था तो तुमने अंधेरे में क्यों रखा हूमें विरेंद्र पताप मुझे इस बास का कुछ पता नहीं था अगर पता होता तो मैं जोड़ा ने चोड़े लग जागी चोड़ा बस्ता इसे अरकत करता है आप बड़े होकर रोगी सकते हुए भारन लेकर लिकला बार आज तुमस्टा व्हें सब्आ लेकर शायासे कर दो को? कर दो चमादी? रुल को! है रुल को! रुल को? हो उती है तब kra रुल Krish हल रुल को जो आनेरेंद्र। लरेंद। बड़ा अनर्थ हो गया उस दिन। तुम्हारे पिता की एक भूल की वजह से विरेंद प्रताप का सारा परिवार तैस वहस हो गया। सच पूछो तो दादाजे का दर्द कोई नहीं समझ सकता। आमने सामने रहने के बावजूद वो अपने बहन का हाल तक नहीं पूछ सकते। हाल तो क्या नदर उठा के उसके घर की तरफ देख नहीं सकते। जिसे वह अपना घर समझते थे। इसलिए बेचारे हवन करते हैं। ग्रवों की शांती करने के लिए पूजा पाट करवाते हैं। जितनी पार वो पूजा में बैठते हैं। भगवान से यही मांगते हैं कि किसी भी तरह से दोनों परिवार एक हो जाए। और उनको उम्मीद भी थी कि विरेंदर प्रताप एक ना एक दिन दोस्ती का हाथ जरूर आके बढ़ाएंगे। लेकिन आज जब तुमने रुद्र प्रताप को मारा तो दादा जी से बरदाश्ट नहीं हुआ। उनका हाथ तुम पर उट गया। माँ अभे कल सुबह होते हैं अपने शहर लोड़ जाएंगे। आज जो सारे गाहों के सामने तुम्हारा अपमान हुआ है। उसे मैं बिल्कुल बरदाश्ट नहीं कर सकती। लेकिन माँ अभे। इससे पहले जब तुमने वापस जाने के लिए कहा था तो मैंने तुम्हें रोका था। आज मैं तुमसे कह रहे हूं। कल हम मुंबई जा रहे हैं। उस दिन मुझे रोकने के लिए आपने कहा था। बड़ों की नाराजगी सरफ सतय पर होती है। भीतर गहराई में डेर सारा प्यार होता है। अब बिल्कुल सही थी माँ। कल हम वापस नहीं जाएंगे। अवे। जी। बड़ी भूल की मैंने। जो तुम लोग को यहां बुला लिया। आज मेरी वज़े से तुम्हारा यह अपमान हुआ है। क्या आप भी दादीवां। लिवां। दादाजी के हाथ से मार खाकर अपमान होता है किसी पोते का। सोचो, अगर बचपन से महीं आता रहता तो दादाजी से मुझे प्यार भी खूब मिलता और मार भी खूब मिलती। जब वो खुश होते तो मेरे लिए घोड़ा बनते और जब नाराज तो मुझे मुर्गा बनाते जो हुआ कोई बड़ी बात नहीं है बलकि डर्द तो मुझे यह है कि मुझे मारकर दादा जी के हाथ में दर्द हुआ होगा अबे यह क्या दादी मा उन्होंने मुझे डांट क आज मैं बहुत खुश हूँ अज पहली बार दादाजी ने मुझे चुआ तो से ही वो भी सब के सामने सारे गाउं के बीच उन्हें ने जदा दिया कि मैं उनका पोता हूँ और यह मत भूलिये इंसान उसी को मारता है जिसे वो चाहता है कि मेरा पेटा मेरा पेटा कमाओ दादी मा अब रोमत दादी माव कि 59 सत्तार सुनिए नहाने का पानी रखतीया है बाल्ती में बाल्ती में क्यों दूब मरने के लिए चुलू बार पाने ही काफी था क्यों बेकार में गुस्ता होते है आप बेकार में समझाओ अपने पतीजे को कुछ अकल से भी कामल दिया करे गलती इसकी थी लेकिन तुम्हाबाई ने अपने पोते के मुँझ पर थपड़ मालकर सारे गाहुं के सामने मेरा सर नीचा कर दिया इस दूद में कुछ अकल की घुट्टी भी मिला दिया करो कुछ बुद्धी तो चले उसकी कह देना उससे ऐसी वाईयाद हरकते ना किया गरे समझाने ना उससे चाड़े आठ सो शाड़े नौस दो आपके लिए नहीं पूला मैंने भूल आट के लफटों को जिनने मेरी दीधी की जान लेली मैंने भूल आपके बाप के मोत को मैं कुछ नहीं भूला मैं उसे जिन्दा नहीं चोड़ूंगा नहीं अब बाबू ऐसा नहीं हो सकता यह ना मुम्किन है तो क्या मैं हाथ पे हाथ रखकर बैठा रहूं यह सोचकर कि समय के साथ साथ सब कुछ ठीक हो जाएगा नहीं गोवंदादा नहीं मैं सब कुछ ठीक कर दूंगा मैं दोनों परिवारों को फिर से मिलाकर यहां से जाऊंगा और वो समय अब आ गया है रामकरे ऐसा ही हो जाए हां रामकरे वैसे तो मैं दो दिन के लिए नदी पार राम नोमी के लिए जा रहा हूं इस बीच बांध म में जराबी दरार दिखाई दे तो फॉरण आफिस में खबर करना समझे जी बिल्कुल आप कोई फिकर ना करें आप आराम से जाकर आए चलो हरबजान आर्टी से पहले उस पार पहुंचना है माफ कीजिए मालिक इंजन में पानी चला गया है आप उसनाव से चले जाईए एन वक्त पर तेरी बोट खराब होती हमेशा ओफो इस ना से जाएं उस ना से मतलब तो मंदिर पहुंचने से है ना चलो उस ना से चलते हैं समाल के सुनन दर हाथ लो अब बगवान यह सामार यहां रद्दू यह वापस चलना है वापस क्यों यह बोट किसी के बाप के थोड़ी है है चल बैठ ममी मुझे भूख लाग यह कुछ खाने को दो ना हाँ बेचा अब भी देती हो यह बोट कर दो ना है ना है यह जाद मोटते हो इतनी अकल नहीं है छिल के कहा फेगना चाहिए यह बेवकूफ कहीं के अरे अपनी आखों के इलाज करवाव चतुरवेदी यह क्या देख रहा हूं विरेंद प्रताप सिंग और विश्नु प्रताप सिंग दोनों एक साथ हैं यानि रामवरन चतुरवेदी की भविश्वानें जूटीने के लिए दोनों का मेल हो गया है नहीं तो आपको नहीं अरे नहीं पता जी नमस्कार विरेंद प्रताप जी नमस्कार विश्नु प्रताप जी अरे मैंने तो पहले ही कहा था आज से साले तेई साल पहले के आप लोगों के परिवार का मेल अवश होगा लेकिन ये ये पंडित राग है बोला असंबाओ अमपासिबल चतुरवेदी जी मिलकर परसंदफा हुरी कि मेरी बात जो जुख्य० कोcombined मैंने कहा था ना के सब्सक्राइबर को मामा ममी से कभी संबंदर नहीं रखूंगा अब क्या हुआ अरे माफी मांगने के लिए हाथ जोडते हैं घिसते नहीं इतने बड़े हो गए लेकिन अकल नहीं आई तुम्हें जूट बताने के लिए मैं ही मिला था उस रुद्र ने मुझे तिनी जोर का थपड़ मारा कि हफते भर तक मेरे दिमाग में गंटियां टंटान आती रहेंगे अरे इन दोनों खांदान का कभी मेल हो ही नहीं सकता इस जन्म में तो क्या अकलिए साथ जन्मों में नहीं हो पाएगा ये पंडित राम परना चत्रवेदी इस गाल पर दो-दो कमभषण इस गाल पर नहीं मार सकता था भगवान कुछ ऐसा करो कि अगली राम नामी पर अभेयर में पत्ति-पत्नी बनकर तुमारी दर्शन करने आए भगवान ऐसा कुछ करो कि दोनों परिवारे एक हो जाए दादा जी मुझे अपना पोता मान ले और मैं उनसे मंगला का हाथ मांग लो यूं तो वरवधू ही सबका आशिरवाद लिया करते हैं परन्तु शस्टि पूर्ती कर रहे जोड़े के चरण स्पर्श करके उनका आशिरवाद प्राप्त करना बड़े सौभागी की बात मानी जाती है इसलिए उनका आशिरवाद लीजिए कि अजय कोना अजय जिदे रहाँ जिदे रहाम करें जिदे रहाम फिर दूरना बहुत मुश्किल हो जाएगा ला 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 ले बता चिंटू आज क्या खाएगा चौक्लिक या आईस क्रीम झाल। चिन्टू आंख बंद करके पांच तकिनो और आइस्क्रीम हाथ में आ जाएगा हाँ जल्दी आना कि पांच से पहले आंख नहीं खोड़ना हाँ हाँ एक दो तीन चार पाच हाँ कहां चले गए बाइया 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 जाएश आशाव बच्चा क्यों रौरा तूधाल चौदा लोग खोगे आद्चा इसके साथ के ला चौधा लोग खो गया है अरे सर्प चौदा नहीं बच्चा क्यों खोगया है ऑय क्लेश , बच्चा खो गया है वर रह वालक , छोधा में से दो तीर को तो डूढने के की कोशिश करेंगे ना ना रो मत ही तू औज मत रानो सावर कितरह था बच्च्चा सान सटी वह कोई है यह फैमली , बच्चा ले जाओ यहां वह फैमली जो आरी है ना सामने से इस बच्चे की रिष्चेदार है पता कैसे नहीं होगा मैं इसका भाई हूं जो आ रहे हैं वह इसकी फैमली है तुम बोला दूसका भाई है अब बाद बोलने लगा तुए अपने हाथ मेरे खुशा जी और यह बच्चा पाचान तो आप नहीं यह तो गौरी का बेचा है मेरे भाई का नाती हमने कहा ना इस बच्चे को नहीं जानते पुली संकल पुली संकल यह अमारे नाना जी के सामने वाले गर में रहते हैं भाईसाब गल्द बाद फैमिली एक्शन के बीच में ना जो है बच्चे का रायता मत बनाओ प्लीच इस बच्चे को इसकी मांस मिला दो प्लीच आजा आजा बेटे यह आप बी नाना जी नानी मा का अधुक जाएगा आप मुझे गोधी में ले लो ना लो ना ना जी मुझे आपकी गोध में आना है बच्चो चिंटू कहा है अभी तो यह खेल रहा था तुमने देखा ने मामी तो फिर कहां चला गया चिंटू बेटे देखो कहां गया बच्चा इतनी भीड़ में उसे कान ढूंडेंगे अरे दादी मां जरा बहां देखो नाना जी अपनी दाड़ी क्यों ने काटते बहुत बड़ी हो गई है चिंटू बेटा तुमको बना किया था ना यह तो अच्छा हुआ यह उन लों को बिल गया वर्नाच क्या हो जाता इधर आओ कहां चले गे थे तो अभे भाईया ने कहा कि आइस्क्रीम चाहिए तो आइस्क्रीम चाहिए था तो बोल देता मुझे मैं बना देता जादू से चिंटू औरी बॉय चिंटू उधर बगवान से क्या मांगा तुमने बता दूंगा तो फिर मनत पूरी नहीं होगी होगी क्यों नहीं वैसे एक तरीका मुझे भी पता है क्या अगर तुम नदी में डुक्की लगाओ और पूरे तीन मिनें तक पाहर न निकलो तो तुमारी मांग यू फूरी हो जाएगी साच ठीक है अरे कहों जा रहे हो दुक्की लगाने अभी हो तो मजाग करी थी सुनो तीन मिन में पल्स्रिट इतना गिर जगा कि हार्ट फीर हो सकता है तुम अपनी घड़ी देख अभी प्लीस अभी सुनो मांग दो मिट में भी फूरी हो सकत अभी है तीन मिनिट अपनी घड़ी देखो समाना पानी गह रहा है अभे अभी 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 कर अभी की कора और में एलुएर कर दो कर दो दो आज कर रहा हुआ तर दो ≈ES लाफ दो च्टोस कर दो prendॉ बना पहा हुआ प्योड मेघ का लाफ शाम और में लाफ कर दो दो रपphones मंगला क्या हूँ क्यों रो रो रही हो जार निकाल के रखती तुमने मेरी उतार अगर तुपल लोनी आधितो यू किया थे तुमने मेजाद क्यों क्योंकि अपने भाग का सुक तुक तो हर किसी को सहना पड़ता है अब कभी नहीं बाग करूंगी तुमसे कभी नहीं जब से देखा तुमको हाँ जब से देखा तुमको हम तो खोई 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 रहते हैं जब से चाहा तुमको हम तो खोई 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 रहते हैं सोचते हैं कुछ हम कहते हैं कुछ चाहते हैं कुछ हम मांगते हैं कुछ आज कल रात दिन जागे जागे सोई सोई रहते हैं हाँ जब से देखा तुमको हम तो खोई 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 रहते हैं अपनी गली का पता भूल जाते हैं तेरा नाम लेके किसी और को बुलाते हैं अपनी गली का पता भूल जाते हैं तेरा नाम लेके किसी और को बुलाते हैं ना मरना अच्छा लगता है ना खाना अच्छा लगता है आज कल रात दिन जागें जागें सोई सोई रहते है प्यार के प्यारे प्यारे सपने संजोते हैं अक्सार अगेले में बैठ के रोते हैं प्यार के प्यारे प्यारे सपने संजोते हैं अक्सार अगेले में बैठ के रोते हैं कभी दन होई तरपाती हैं कभी आ किसी की आती हैं कभी शोला कोई भड़कता हैं कभी दिल बेताब धड़कता हैं आज कल रात दिन जागे जागे सोए सोए रहते हैं जब से देखा तुमको हम तो खोई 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 रहते हैं खोई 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 रहते हैं अरे माफ कर दो ना यार बात मत करो मजी कहा ना अनारकली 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 कहा चुपी हो तो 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 पहरा ताओ ना क्यों परिशान कर रही हो क्या हुआ इनारकली आनारकली और भाई क्या हो गया हो डूजी सोनी ब्लैक भी ऑनारकली। इतनी अरे कोई बताता है तुम पहले बच्ची को यू बता रहे हो ऑक्या इंसनकी बच्ची क्या यू यो यू यू बता Teacher इंसान की नहीं है फिर किसकी है साप की मेरी रानी मेरी सोनी मेरी आइसाप मिल गया साप मिल गया साप मिल गया दागदेवता यह आफी की किरपा है कि उनका हाथ इनके कंधे पर आ गया और इनका बच्चा उनकी गोद में आ गया जै हो दागदेवता आए इसे पकड़ आप उसे चोड़िये ना क्या हुआ है क्या हुआ है क्या हुआ है मानिक आपके खेतों में जंगली हाथ ही कुछ गया है क्या रुद्ध हां तुम कर से बंदूग लेकर आओ और तुम हांके बालों को पलाओ आपके जी पुल्त आशी बजवाओ बंप अठागे चलवाओ जाओ जुकि थाओ जाओ जाओ जाओ। कर दो जो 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 ज उड़개 झाल प्याल शुब इयाँ दो, मैंल, परसे 5 दोबम歌 लो जो… जो! कुल दो, जो जो, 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 जो… जो, जो, जो… जो! जो, जो, जो… जो, जो, जो जो! घुचlevant मया खाए और राए नाँ मैं नाँ अ या रा नाँ एतरार एत रही होुआ कि एना। मूँ आजाओ। हुआ ए І खडिए तीररे ताइब 552 प्रीड़ा घे एल disease के जिल? तोर्छोर्प न काotes झालें तोर्छू un तोर्छू Ęईए้ à NA?' बाक र 복व काoot कर रिच बटने करो कारी स्टाट गरो बना खंगी जो कि कुलर बना कि कि अजां डतЙज इंश दुदा में उलー.... कि अजाय! तो चाहन? झाजी पुटिव झाज़ अज़ तो बाजी लुटी भूँ झाज़ झाज़ू दोजी, अप्राव पैर कोजी, फिर्म प्राइब दोजी, समय नहीं, जल्दी करो, जल्दी करो दोजी, सोल्दावा, सोल्दावा प्रल्दाव करोजी, सोल्दी, जल्दाव्रावार सोल्दावा। जल्दाव लार लार रार्व रिर्म पार भीज्ञ, पिर्थ सरहा बें बेट प maintain Brooks olmasıHe FLY-ज़ जलेगभा। जल करोजी, लार प्रावावाड़ करोजावाना someone जाली है थाओची जाली है जाली है जाली है दोक्तर मंगला सुलांखी M.B.B.S काविवा, चिरंजीव, आपे, विष्णुक प्रतापसीन, लल्प, that's better. अंगला कैसी है? अच्छी है. अउंकल, हलो अंटी. हलो बेटा. कौन है? अभाए, इंदर भाहिया का बेटा. इंदर का बेटा. उम्मिद करता हूँ कि इसका बाप जैसान हो. अभे, तुम वह क्या कर रहो बिटे? एक मिनिट दादी मा, एक मिनिट. यो सारी जा ब्यूडुफुल दादी मा. क्या? आपकी सारी सारीयां बहुत अच्छी है. तब ही तो अलवारी में रखी है ना? उससे क्या फाइदा दादी मा. चलो इन में से एक पहन लो और पर में काट देने जाएंगे. काट? वह तो सारे की सारे भेज़ दिये? अपने ननंद को काट दिया आपने? वह उनकी हाँ तो… खुछ जाके देना पड़ेगा. नहीं बिटे. वह तो शायद दर्वाजे से ही लोटा देंगे. अची ऐसे कैसे लोटा देंगे? आखे रभेंदर विश्नुपताब सिंग नाम है मेरा. यह अच्छी है यह पहन लो. कम होन दादी मा, यहां तक आकर बिना काट दिये, हम वापस नहीं जाएंगे. कौन होदर? कोई भी तो नहीं. मुझे तो अस बंबाई वाली का आवाज सुनाई दे रही है. आपको तो हर वक्त उस ही के आवाज सुनाई देती है. पापी. दादी मा, ठीका करो और काट देता हूँ. मुझे उसकी आवाज सुनाई दे रही है, सर पर जल्दी पानी दालो. जल्दी डालो. पानी डालो. पानी रालो. मैं पानी लेकर लेगे वाजिए. पानी दालो. कि यह बच्ची तुम्हारे भाया के साथ मेरा ब्याद दुबारा रचा रहे हैं कि बेती बातों को भूल कर आने की क्रिपा करें कि नमस्ते दादी मा और दादाजी के जीवन का ये बड़ा ही कि अधूरी शुब दिन है कि सारा गाउं घर में जमा होगा पर घर की लौती बेटी और दामा जी नहीं होंगे तो अधूरा सा लगेगा कि प्लीज जरूर आईएगा साब जी साब जी साब जी बान पर दरार पड़ गई है सारा गाउं उसी तरह भाग रहा है जर्दी करो जर्दी करो जर्दी अगर पाने के इस बहाव को रुकना है तो हम सब मिलकर उत्तर की तरब छेत कर देते हैं मेरे खेत बरबाद होते हो तो हो हमारा गाउं सलामत रहना चाहिए कर बोली तररर चाहिए कहां जा रही हो जी वो साथवलों के घर में शादी है सब लोग वहीं गए है इसलिए तुम भी जा रही हो मैं भी जा रही हूं अगर आप प्चासते तो तुम लोगा तो खून सफेद हो गया है कि अप्चासते तो तो खून सब प्चासते तो खून सब प्चासते तो जादी है कि अप्चासते तो खून सब लोगा है प्यार दे ये सांसे ये जीवन वार दे ना कभी ओ जुदा ना कभी ओ जुदा उम्र भर साथ में हम रहे चूडी रे चूडी रे पहनू पिया की चूडी रे दिल से दिल जो मिले दिल की बात हो गई दिल से दिल जो मिले दिल की बात हो गई बेकरारी बढ़ी मुलाकात हो गई कहीं पायल बजी खन की चूडिया कहीं पायल बजी खन की चूडिया चूडि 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 पहलों की पी आपकी चूडि चूडि कि तेहेरा सज्जागी मेंहिनी रच्चागी ले जाएगा मुझी अपना बनागी आएगा कभी न कभी मेरा पिया चुरी, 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 चुरी. जोडे से नहीं जोड़ा जाए दिल से दिल का नाता जोड़े से नहीं जोड़ा जाए दिल से दिल का नाता सैया ओ सैया पामली मेरी बैया पामली मेरी बैया आपड़ू में तेरे पैया सारी अमरू साथ रहोंगी बनके तेरी सैया जुरी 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 कर दो कर दो मिलके कभी ना बिछडे धर्ती अंबर चांद चकोरी बिन पांधे ही बन जाती है दो साथों की दोरी ए मिलके कभी ना बिछडे धर्ती अंबर चांद चकोरी बिन पांधे ही बन जाती है दो साथों की दोरी सेना ये लेना तीरी मीरी नेना, सोई न जाकी सारी सारी रेना जब जब जेको तुझ को आईजी आखो चैना चुली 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 घुली तियापकी चुड़ी चुड़ी रे, चुड़ी रे, पेले नूपिया की चुड़ी रे चुड़ी चुड़ी, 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 चुड़ी अभय अभय अर यही सही वक्त है इस वक्त दादा जी बहुत खुश है जाओ जाके उनसे मंगला का हाथ मंगलो जाओ जाओ जैसी खुशी इस घर में फैल गई है मालिक यदि वैसा ही कोई शुबकारिय उस घर में भी हो जाता तो आनंद आ अब इस घर उस घर मत कर गंजो अब दोनों गर एक हो गए है अरे कहा माले अभी तक रुद्र बाबु का गुस्सा शांत कहा हुआ है फिर भी दोनों घरों के बीच अगर रोटी बेटी का व्यवहार भी हो जाता तो आनंद बे और आनंद आ जाता क्या मतलब अब देखिए न यानि अपनी शांती बीटिया का बेटा अमरीका से वापस आ रहा है अचल और जैकुमार बाबु की बेटी जिसे आप अपनी पोती मानते हैं याने मंगला अगर इन दोनों का ब्याहा कर दिया जाए तो दोनों घर फिर से एक हो जाएंगे वैसे बात तो ये ठीक है रहा है विश्णू एक शादी में हम बिछड़ गए थे दूसरे में फिर से मिल जाएंगे क्या कहते हो मेरे लिए तो इससे बढ़कर खुशी की बात और क्या हो सकती है लेकिन इसमें मर्जी मेरी नहीं जैकुमार की पूछनी चाहिए कैसी बात कर रहें बाबुजी आप मुस्से ज़्यादा हक तो मंगला पर आपका है अब बिलकुल देर मत करो भे इससे पहले की बात काबु से बाहर हो जाए जल्दी जाके अपनी बात कर लो जाओ जाओ बाबुजी एक जीजग के साथ एक डर के साथ बरसों बाद मैंने इस घर में कदम रखा आज ये रिष्टा जोड़कर अब सभी लोगों ने मुझ विध्वा का आंचल रंग दिया तो विरेंद्रव अच्छा सा मूरत देखकर सगाई कर देते हैं नहीं विश्णू सगाई हमें रास नहीं आती हम तो सीधा शादी का मूरत निकालेंगे है ठीक है हौण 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 वाली जगा यह हौण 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 गुट्छा अजीचर अभी सेतयारी शुको नहीं हौण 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 अभा न देक हौण अभा युछा यह ले लो, जी जी आओ बीटे मेटे अबाए जी दालाजी इधेर आओ इधेर आओ मेटे इन दोनों घरों की खोशिया तुमने वापस लोड़ा दी है मेरा पोता होने के नाते तुमने मेरे लिए बहुत बहुत कुछ किया है लेकि तुम्हारा दादा होने के नाते मैंने तुम्हारे लिए कुछ नहीं किया और इसलिए मैं चाहता हूँ कि इस शादी के बाद तुम्हारी शादी की बाराद भी इसी घर से निकले अगर शादी के लिए कोई लड़की ढूंड ली हो तो बेटे मुझे बताओ मैं वादा करता हूँ कि तुम्हारी पसंद की लड़की से ही तुम्हारी शादी करवाओंगा ठीक है? तुम चाहते थे यह चेन में अपने हाथों से तुम्हें पहना हूँ जिया आओ बेटे आज के बाद कभी भी मेरे बेटे की कभी मुझे महसूस नहीं होने थे नहीं कभी नहीं कभी नहीं अब खुश रहो बेटे खुश रहो वीरेंत पुर्दाब जी खुश रहे हैं मुझसे मिलने अरे यह सूरज कहां से निकला है लेकिन किसलिए उन्हें एक अच्छा सा मूरत निकलवाना है शादी के लिए इसलिए तो लोग तुम्हें लात मारते हैं अरे मालिक अपने नाती की शादी के लिए आ रहे हैं नाती हाँ वो बिध्वा शांती बहन का लड़का अर वो तो गया था अमिरीक अपणने लोट आया क्या लड़की को नहीं मंगला मंगला अपने जयकुमार बावु की बेटी हां वो तो विष्णु प्रताप की पोती है चतुरवदी जी पोती नहीं पोती जैसी है यह जोगी बड़े जोरों की लगी है बिना डबा लिया गया उस दिन पहले रुद्रबावु ने पीटा फिर बंबई वाले ने पीटा आज ये किसी और से पिटवानी की चाल चला है गज्जु लेकिन मैं यह नहीं होने दूंगा क्यों नहीं होने देंगे चतुरवेदी जी आज तो विश्णु जी के घर में बात पक्की हुई है तो बाद ही पक्की हो गए बिलकُल पक्की बेवकूर समझा गें तूने मुझे है। मैं चतुरवेदी हुच चतुरवेदी। मुझे के नामुम्किन है। अगर गर भीर जाएं और दोनों एक हो जाएंगे। यह मेरी भविश माली है राम बरन चतुरवेदी की भविश माली है क्या फिश पिश कर दा है मेरी बात याद रख ले तू भी याद रख ले शादी का मूरत निकारने के लिए कहा था तू तो अप्शकुन कर रहा है ना लाइक इसके भविश इंद खावेसे अब भार अशुभू बोल के मार खाते हो तुम्हारा शुब दिन कवाएगा चतुरवेदी तो अब तो दियारे चार्म तरफ से दूसरों की किसमत का हाल पढ़ने जे पहले अपनी किसमत का हाल पढ़ लेता रे चतुरवेदी यह मिचाया उनकी का दे देना ठीके यहां अरे अचल कौन है जिससे वी है शादी लेकिन मेरे शादी टैकी किसने नाना जी ने और तुम्हारी आदी ने लड़ी लड़ी बढ़की के मां शांती बुआ ने और सब ने अभे सिना तुमने शांती बुआ जी का पीटा अचल जो फॉरे में पढ़ रहा है उसके साथ मेरी शादी होगी फ़र इसवाल हुआ फॉर हाल बन्हाई क्यों सब में यह फ़नी क्या मिन है और नहीं तो क्या पतानी ही है यह इस की यह फिर जो समझना यह फिर छोने जोनों की तरह प्यार करना बहुत ज़रूरी है ना क्यों? यह सुनकर कि हम एक दूसरे से प्यार करते हैं ढूस प्यार कॉ classified कि अब बस करो एक हमारे Unley का सुवाल है चल और चाहर को कि अप से कहते कि हम एक दूसरे से प्यार करते है और उनकी तरह तुम्हारे साथ भी मजाग किया था मैंने मंगला जिसको तुम प्यार के रही हो गलत समझ रही हो तुम मैं भी खलट समझ रही हूं जब भी हम तुनों की नोख्चों के बीच तुमने मुझे हराया मुझे ऐसे लगता था कि तुमसे हार के भी मेरी जीत है हस्ते केलती मुझे रुलाने के लिए जब तुमने मेरी तस्वीर एकीची मैं ने समझा कि मैं तहल्य दिल में बस कही हूँ और जब तुमने सब से खा कि तुम साइकलरस हार गए आर मैं जीत कही उसमल मुझे यगएन हो गया कि मैंने तुम्हारे दिल में जगा कर ली है लेकिन अब बताचला साइकलरस नहीं तुम्हारा प्यार जीतने में हार गई बस एक बार एक बार मेरी आखों में देखकर कहो हम इतने दिन साथ-साथ रहे क्या किसी भी पल तुम्हें यह नहीं लगा कि तुम्हें मुझे प्यार करते हो नहीं आईगान कि अirm मुझे रहे आए भार भार क्या किन साथ-साथ् आप, तुम्हार क्या वहार कोी रहार में हुआ वहार क्याकि अपल के लो जो ये क्या मचबूरी है ये कैसी दूरी है कैसा ये मेरा प्यार है सुजा ये कैसी है ये कैसा नसीवा है इस जीत में तो हार है रोना जो चाहूं भी तो मैं रो न पाओं क्या चोट खाई मैंने कैसे बताओं क्या चोट खाई मैंने कैसे बताओं रुलाया तेरे दिल को तुझसे बेरुखी कर ली पेपसी थी मेरी तुझसे तुष्मनी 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 कर ली तुम तीनों यहीं पर काम करोगी तो महां कुन देखेगा जाओ जल्दी जाओ जी जाता हूँ अभे अब तो शादी की तैयारियां भी कितनी शाहनदार तरीके से हो रही है न हाँ होनी भी चाहिए आकर विष्णु प्रताप सिंग के परिवार में शादी हो रही है कहीं कोई कमी नजर नहीं आनी चाहिए मेरी तरफ देखो और कहो यह मंगला की शादी हो रही है बिटे अरे क्या मा तुम तो ऐसे बता रही हो जैसे मुझे कुछ पता ही नहीं बिटा मैं तेरी मा हूँ अब इन सब बातों का क्या मतलब क्या तू मंगला से प्यार नहीं करता हूं हाँ मैं मंगला से बहुत प्यार करता हूं हम दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं यह दस दिनों का साथ ऐसा लगता है कि मैं उसे बरसों से जानता हूं जैसा मेरा कोई रिष्टा हो उसक तु उसे इतना चाहता है क्या उसके बगार तुझी पाएगा बिटा हाँ इधर आमा देख इतने सालो बाद इस घर में खुशियां लौट आई हैं दादा जी फिर से अपनी बहन को मिल सकते हैं और शांती बुआ का देख माँ पूरे पचीस साल बाद उनके चहरे पर हसी दिखाई दी है अब अगर मैं कुछ कहूं तो यह दो परिवार आपस में फिर लड़कर एक दूसरे को मार डालेंगे और मैं अपनी एक खुशी के लिए सब की खुशियां नहीं चीन सकता मा और अगर मंगला ने तुम से यह पूछा कि इन सब की खुशियों के लिए तुम मेरे प्यार को क्यों ठुकराना चाहते हो तो तुम क्या जवाब दोगी मैं मंगला से क्या चुका हूं कि मैंने उसे कभी प्यार नहीं किया अगर उस दिन मैंने या तुम्हारे पिता जी ने भी परिवार के बारे में सोचा होता तो शायद आज तुम्हारी आखों में मुझे आसू ना देखने पड़ते नहीं मा प्लीज एक दू दिन की तो बात है उसके बाद हम मुंबई लोट जाएंगे धेर सारी आदे लिए और उन्हीं आदों के साहरे में जी लूंगा मा अभे अगर तु मेरा बेटा ना होता तो आज मैं तेरी पाउंचु लेती अरे नहीं मा मा के हाथ सिर्फ आशरवाद दिनी के लिए होते हैं माफी मंगने के लिए नहीं जा मा मंगला को दुलहन बना उसे आशरवाद दो वो हमेशा खुश रहे अभे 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 अगर मेरे लिए भी आप ऐसी शेरवानी सिर्वा देते ना तो बहुत अच्छा होता है तुझे सूर सिल्वा दूआ दूँगा फिकर मत कर सूट पर ये माला कैसे पेंदूँगा हाँ वैसे हाँ चलो ना भाबी रुद्र चलो उठो वहां वो इंद्रप्रताप का बेटा भी होगा जिसे देखते मेरा खून का लुटता है रुद्र विया मेरे बेटे का हो रहा है तुम्हारे भांजे का चल कर उसे आशिरवाद नहीं दोगे चलो ना भाया आप चली मैं आता हूं तुम्हीं जाइन के ज़ुलो चले मुन्हा आजा परेशनो अबाराको बाईया अबाराको आओ कि अवर बार को भार कूट मुवर बार को यह चिठी दी है मंगला ने हाँ पहले तो गुसे में थी फिर रो रही थी फिर वो अटेची उठा के कहीं चली गई क्या हुआ भै हाँ मंगला चली गई हाँ गोविन दादा किसी को कुछ पता नहीं चलना चाहिए मैं किसी भी तर्य उसको वापस लेकर आता हूँ तो गड़ी बीचे जारे जजमान कन्या को बुलाईए ना अरे कहा है मंगला बुलानो उसे जाओ बलाओ तादा जी तादा जी तो घर पे नहीं है गर में नहीं है क्या मतलब चलो बीटिया तुम्हें ममी बूला रही एक में ठारो मंगला कहा है चलो बीटिया चली गए मना किया था मैंने रिष्टा मत जोड़ो लेकिन किसी ने मेरे बात नहीं सुनी अब देख लो नतीचा रुद्र पताप जैसा बाप वैसा बेटा वो दुलन को वेदी की आग में जोग कर चला गया था और यह दुलन को वेदी पर से भगा कर ले गया ऐसा नहीं हो कि जल्दी अगर पहले कर लियोती थी नौबत कभी नाती और आपने यहाँ से कोई मत जाना मैं दुलन को भी वापस लेकर आता हूं और तुम लोग शेनाई यहीं पर बजाना पहले शादी की उसके बाद मातम की हाथ चोड़ो चोड़ो ओल्धड़ो यह जो तुम कर रही हो गलत है पल्स पलीज वापस चलो मेरे साथ टीक है मैं चलूंगी ओं तुम मटो से शादी करूंगे है मैं मर जाओंगी लेकिन किसी और कशादी कभी नहीं करूंगी कभी है आधिना मंगलारै शादि से सिर्फ हम खुष रह सकते हैं क्या तुम这ं वैं दूस्आ की खुशियों की जरा भी परवा नहीं मुझे दूसरों कोई परवाह नहीं मुझे अने कुशी साधा प्यारी है तंप्यार के हें कुर्बाणय दे सकते हूं लेकिन प्यार को तो खुर्बार नहीं कर सकते है पिरेंद्र परताप यह मेरा जूता उठाओ और इससे आज मुझे बहुत मारो सबके सामने मुझे आज इतना मारो कि आज के बाद कोई भी मुझे अपनी बराबरी में नहीं भिटाए ताकि सारी दुनिया को पता चले कि मेरा खूली गंदा है बाजी शांत हो जाईए पिटा वो जो नाला एक निकला और आज ये पोता हो नहीं साबजी नहीं इस अब में अभे बाबू का कोई दोश नहीं है तुम चुप रहों को नहीं रहूंगा साब जी मैं चुप नहीं रहूंगा इतने दिन अभय बाबु चुप रहे और उसका नतिजा यही हुआ कि आप उनके पीट पर भला पुरा बोल रहे हैं उनको असली बात तो यह है कि अभय बाबु और मंगला बिटिया प्यार करते हैं एक दूसरे से शादी करने वाले थे दोनों लेकिन इतने में रिष्टा तय हो गया मगर आप लोगों के खुशी के लिए अभय बाबु ने अपने दिल पर पत्थर रख लिया गला घोड़ दिया अपने प्यार का था कि आप दूनों के परिवार में फिर से मेल हो जाए यह यह क्या कह रहे ह वह मंगला बिटिया नहीं मानी उसे लगा कि यह पाप है यह महापाप है कि मैं प्यार किसे और से करूँ और शादी किसे और से करूँ ऐसे कभी घर नहीं बसते साब जी घर बरबाद हो जाते हैं इसलिए वो घर सोड़की चली गई और जाते वक्त ये चिटी चोड़ गई प्रक मेरी बातों सुदो मंगला, मेरी सब सुन लिया तुमारी हर बात जो तुम अपनी मासे कह रहे थी तुम्हारि टैरिक का हर एक व्यूणापद है मैंने, जुसमे तुमने तुम ने तुम आरे प्यार की बारे में लिखा है मैं जानती हूँ तुम मुझे चाहते हूँ प्यार करते हूँ तुम मुझसे क्यों अब है क्यों दोका दे रहे हूँ प्लीस इस समय मुझे अक्यला जोड़ दो प्लीस मुझे समझने की कोशिश करें तुम जानती हो अगर तुम घर नहीं चलोगी तो वहां क्या होगा पता है यने तो महारा नाम अपने दिल पर लिखती है जिसे नहीं नहीं को ही नहीं मुझे कर बात है अगर मैं यहां पर नहीं आता तो तो भी अपने बाप की तरह यहां से भागने के तियारी में था नहीं रूद्रा तो मुझे गहलत समझ रहो क्या समझ्दरी कोशिश करूँ पश्पन से इसी दिन का मौका ढूंड रहा था साले मेरे घर की बहु पर मज़ब डालता है मुझे बहां और के इसी से से अराख अर दो को समासे लागने मुझे थाह। कि भもの कि रिखता प्रवां बगया था गुझे प्सकि अरह गल का द कर का फवो कि धन्यृ हम हम खानी को से पस्थ भागने तो कर हूआ कि एस झाला किए... ब nightmares हर ईं पेंटकर्पिय एंप उञ जबBe, हर दो ओिर हर दोज को ब mic.. व mentalए हर दोज को उसे एंप आखड़, बाज़ चल टान खड़स एंप लग मज principles ब मार बाल दो बाल झार ऑ माँ राख नाख, बाख फवर की झार! हमागे योई लिया armiesग आरी गुष्षर मेज़ map है! कर दकार बाख टारा, मँड है विर एडयों यूर صवाओ! हाँ, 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 बाख वाख एंधुर पी बाख एंधुराब! वै लुए नाख एंधだете! आजाए, टुप्टे जगार जैजर लन्ध्टन ए और वोgypt हमके झार में महां और ये चैनल हैंग tę बाल हैंग जाम सकता कि अप्सक्रकश मैं लまぁ अजाए है और सकता कि जार हैंग आप मैं और उत इंक fueronte ऑ Max हैंग requiring में लिए 12 सकता हैंग मैं हैं से और घडना limited लिए मंगला, मंगला, आपके को, सबस्टो, उतो मंगला, उतो, मंगला, मंगला, उतो आपके, आपके, उतो आपके, आपके आपके, आपके, उतो, पाँ ऊहलें ढाँ ज्टी अभी यह क्या कर भिया तुम अनुद्र है जड़िए राज से दादा जी लखीन करो मैं नुम्या को गर ले जाने क्लिए आया था यानता हूँ बेटे सब चांग गया हूँ लगर बेरी से बेटे नुम अपनी जान की बाजी लगा कर हम लोगों को मिलाना चाहते हो मैं आज तक प्यार करने वालों की भावनाओं को समझ नहीं पाया पहली गलती अपने बेटे के साथ कर बैठा दूसरी तुम्हारे बेटे तुमने मुझसे कहा क्यों नहीं जब मैंने तुम से पूछा कहा क्यों नहीं कि तुम मंगला से प्यार क अगर बताते हैं तो क्या करते हैं अरे मार पीट और खून खराबे से जिन्दिगी की गुत्थी सुलस्ती नहीं है और उलग जाती है तू बता आज तक नफर से हमें क्या मिला अपनों को हमेशा के लिए खो दिया और अपनों से ही हमेशा दूर रहे सच्चे प्यार के आगे तो बगवान भी जुक जाते हैं पर इंसान क्या चीज़ है मंगला तुम्हारे ही घर की बहु बनेगी जयो विष्णु परताब जी जयो विरेंद परताब जी अरे आईए आईए राम बरम चतुरवेदी साब आईए अरे उस दिन आप लोग ने मुझे पीटा तो मैं शेहर चला गया था इलाज करवाने के लिए लाटकर आया तो पता लगा कि आप लोग एक हो गया है राम बरम बरम चतुरवेदी की भवश्वानी जूट ही निकल जा है मुझे एक ही नहीं होता क्या आप सच्छोज ये खो सुनिये मैंने इन दोनों को अलग किया था अब मैं ही दोनों को मिला रहा हूँ देखिए सीता राम की जोड़ी अब जल्दी सिनके शादी का मुहरत निकाल दीजिए शादी का क्या आप तो मैं सुहाग रात का मुहरत निकाले देता हूं ये लोग क्यों ये रादा ठीक है ना सासे के जीवन मुवार देना कभी हो जुदा उम्र बर सात में हम रहें कुछ तुम कहो कुछ हम कहें सुक दुख सदा मिल के सहें सुम एट मुवा है मिलन की रात हो, मिलन की बात हो लबों पे हो हसे, हाथ में हाथ हो मिलन की रात हो, मिलन की बात हो लबों पे हो हसे, हाथ में हाथ हो हमें जीना है सब के वास्ते हम छोड़े न सच के रास्ते ना कभी हो जुदा उम्र भर साथ में हम रहें कुछ तुम कहो, कुछ हम कहें